हाय दोस्तों, Sai is here back with another interesting video. और आज हम बात करने वाले हैं लेटेस्ट Awaken OS वर्जन v1.12 के बारे में, जिसको मैं यूज़ कर रहा हूँ मेरे poco F1 में। और रोम जो है लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच के साथ आता है। यहाँ पर आपको कुछ फिक्सेस भी देखने को मिलेगी और जो गेमिंग परफॉर्मेंस है वो stock kernel plus custom kernel दोनों पे मैं टेस्ट करके दिखाऊंगा। चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, यहाँ पर आपको डेली अपडेट्स मिलेंगी। कोई प्रॉब्लम वगैरह डिस्कस करनी हो तो इंस्टा पे एक मैसेज कर दो, बंदा हाजिर हो जाएगा आपकी हेल्प में। तो चलिए लेट्स बिगिन। तो सबसे पहले बात करें अगर रोम की, तो रोम काफ़ी ज़्यादा स्मूथ देखने को मिल जाती है। सेटिंग्स में चलते हैं और बात करते हैं अबाउट सेक्शन की। तो रोम जो है Android 11 पे रन कर रहा है। अक्टूबर का सिक्योरिटी पैच देखने को मिलेगा और जो कर्नल है यहाँ पर आपको सिल्वर कोर 10.2 का कर्नल यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। उसके बाद बात करें अगर एंतुतु बेंचमार्क स्कोर की, जो स्टॉक कर्नल पे देखने को मिला है वो three lakh eighty eight thousand three seventy nine कुछ देखने को मिला है। और बात करें कस्टम कर्नल की तो 4 लाख के ऊपर यहाँ पे स्कोर देखने को मिल जाता है। बात करें सीपीयू थ्रोटलिंग की तो वो भी मैं आपको चेक करवा देता हूँ। तो यहाँ पर जो सीपीयू थ्रोटलिंग है वो कुछ 92% ऑफ इट्स मैक्स परफॉर्मेंस देखने को मिल जाता है। यहाँ पर मैं आपको गीक बेंच 5 स्कोर भी एक बार चेक करवा देता हूँ। तो जो गीक बेंच 5 स्कोर है जो स्टॉक कर्नल पे देखने को मिलेगा सिंगल कोर 499 और मल्टी कोर 1948। बात करें कस्टम कर्नल की तो यहाँ पे सिंगल कोर 509 है और मल्टी कोर 2096। ठीक है, यहाँ पर जो मैंने कस्टम कर्नल यूज़ किया है वो है NGK का कर्नल 2.4.1। यहाँ पर हम कुछ फीचर्स भी देख लेते हैं। चलते हैं अवेकन सेटिंग्स में। यहाँ पर हम चलते हैं थीम्स वाले ऑप्शन में। तो यहाँ पर इनेबल ब्लर कर सकते हो, डार्क थीम वगैरह आप यूज़ में ले सकते हो जो कि काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है। क्लॉक स्टाइल यहाँ पे आपको कुछ देखने को मिल जाती है, एकदम ज़्यादा नहीं है लेकिन मीडियम आपको देखने को मिल जाएंगी। बॉडी पॉइंट वगैरह देखने को मिल जाती है, आइकन शेप वगैरह शेप चेंज कर सकते हो, status bar icon style change कर सकते हो। ठीक है, सेटिंग्स डैशबोर्ड मिलेगा, volume panel style, MIUI compact, Oreo वगैरह आपको देखने को मिल जाता है। स्विच अपीयरेंस मैंने एंड्रॉयड एस सेट करके रखा है जो कि काफ़ी अच्छा लुक देता है। यहाँ पर आप शो ऐप वॉल्यूम वगैरह कर सकते हो, जो क्यू एस स्टाइल स्टाइल होता है उसको भी सेट कर पाओगे। यहाँ पे डिस्प्ले कटआउट भी सेट कर पाओगे जो नॉर्मल, या फिर आप हाइड भी कर सकते हो डिस्प्ले कटआउट। उसके बाद यहाँ पर बात करें कुछ और ऑप्शंस की तो यहाँ पे जो राउंडेड कॉर्नर्स होती है उसको आप कस्टमाइज़ कर सकते हो इस तरह से। उसके बाद बैक चलते हैं और यहाँ पर जी विजुअल मोड वगैरह देखने को मिलेगा। स्टेटस बार की बात करें तो यहाँ पर जो है स्टेटस बार आप कस्टमाइज़ कर सकते हो और यहाँ पर जो है फोर जी आइकन इनेबल कर सकते हो एल टी के बजाय। बैटरी स्टाइल सेट कर पाओगे, बैटरी परसेंट वगैरह दिखा पाओगे। उसके बाद यहाँ पर नेटवर्क इंडिकेटर वगैरह दिखा सकते हो जो कि अच्छे से वर्क करा without any issue. Quick settings की बात करें तो यहाँ पे वाइब्रेट ऑन टच, जो क्यू एस पैनल पे जो भी आप इनेबल करते हो ऑप्शन तो वाइब्रेट ले सकते हो उसका फील। ठीक है, मतलब जो भी टाइल आप इनेबल करते हो उसका। यहाँ पे आप डेटा यूजेस वगैरह इनेबल कर सकते हो और भी बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ देखने को मिल जाती हैं। बात करें बटन्स वाले ऑप्शन की तो वेक डिवाइस कर सकते हो वॉल्यूम कीज से।
उसके बाद जो वॉल्यूम पैनल होता है उसको लेफ्ट में सेट कर सकते हो। नेविगेशन कीज़ वगैरह यूज़ कर रहे हो तो उसको आप इन्वर्ट वगैरह कर सकते हो, लेआउट वगैरह सेट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर जो क्विक टॉर्च है वो भी अच्छे से वर्क कर रहा है विदाउट एनी इशू, जैसे कि आप देख पा रहे हो। उसके बाद बात करें नेक्स्ट ऑप्शन की, तो यहाँ पर हम चलते हैं नोटिफिकेशन में। तो नोटिफिकेशन में यहाँ पर कुछ आपको वही कस्टमाइजेशन देखने को मिल जाएगा नोटिफिकेशन से रिलेटेड। और यहाँ पर हम चलते हैं लॉक स्क्रीन में, तो यहाँ पर जो है double tap to wake, double tap to sleep अच्छे से वर्क कर रहा है। लॉक स्क्रीन पे भी अच्छे से वर्क कर रहा है विदाउट एनी इशू, जैसे कि आप देख पा रहे हो। उसके बाद बात करते हैं कुछ और फीचर्स की, तो यहाँ पर फिंगरप्रिंट ऑथेंटिकेशन देखने को मिल जाएगा, चार्जिंग एनिमेशन वगैरह सेट कर सकते हो। और भी यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस हैं, जैसे कि लॉक स्क्रीन चार्जिंग इन्फॉर्मेशन वगैरह आपको देखने को मिलेगा। एम्बिएंट डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पर जो है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले वगैरह आप यूज़ कर सकते हो, जैसे कि आप देख पा रहे हो बिल्कुल अच्छे से वर्क करा है विदाउट एनी इशू। उसके बाद एक बार देख लेते हैं मिसलिनियस में क्या है, तो यहाँ पर ब्लॉक सेंसर्स वगैरह देखने को मिल जाएगा, एग्रेसिव बैटरी वगैरह देखने को मिल जाती है। जो स्क्रीन ऑफ एनिमेशन होता है वो मैंने सीआरटी रखा है, जो कि अच्छा लगता है देखने में। और ऐप्स एंड नोटिफिकेशन की बात करें तो जो डिफॉल्ट लॉन्चर है वो क्विक स्टेप का डिफॉल्ट लॉन्चर यहाँ पे देखने को मिल जाता है। यहाँ पर बैटरी बैकअप की बात करें तो काफ़ी अच्छी बैटरी बैकअप आपको देखने को मिल जाएंगी इस रॉम में। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात, जो थर्मल प्रोफाइल्स होता है उसको आप परफॉर्मेंस पे सेट कीजिए, जो गेम वगैरह खेलते हो उसको, तो काफ़ी अच्छी गेमिंग परफॉर्मेंस यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। यहाँ पे स्मार्ट चार्जिंग वगैरह देखने को मिल जाता है, स्मार्ट कट ऑफ वगैरह देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत अच्छे ऑप्शन है, जिससे हम एक स्पेसिफिक वैल्यू पे चार्जिंग को रोक सकते हैं, जिससे हमारी बैटरी वगैरह फूलने से बच जाएगी या फिर बोलूँ ओवर चार्ज होने से हमारा फ़ोन बच जाएगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाएंगी। यहाँ पर आपको मी साउंड इनांसर वगैरह देखने को मिल जाता है और यहाँ पे कुछ पल्स हैं जो कि देखने को मिल जाएंगी। उसके बाद यहाँ पे जो vibrate on connect, vibrate on disconnect जो कॉल होता है वो वगैरह आपको इनेबल करने को मिल जाएगा। डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पर लॉक स्क्रीन में वही चीज़ें आपको देखने को मिलेगी, एम्बिएंट डिस्प्ले, ठीक है, क्लॉक वगैरह। नाइट लाइट की बात करें तो वो भी अच्छे से वर्क कर रहा है, ऑटो ब्राइटनेस अच्छे से वर्क कर रहा है। उसके बाद बात करें लाइव डिस्प्ले की, तो यहाँ पर जो है कलर प्रोफाइल वगैरह सेट कर पाओगे, कलर कैलिब्रेशन वगैरह सेट कर पाओगे। स्टाइल्स एंड वॉलपेपर की बात करें तो यहाँ पे जो ग्रिड्स वगैरह सेट करने को मिल जाता है, क्लॉक्स भी मिल जाती हैं, बहुत सारी नहीं है लेकिन मीडियम मिल जाएंगी। और यहाँ पर फॉन्ट साइज़ वगैरह सेट कर सकते हो, ठीक है। Double tap to wake, double tap to sleep अच्छे से वर्क करा है। यहाँ पर आपको एक बढ़िया सा ऑप्शन देखने को मिलेगा, वो है allow fingerprint in pocket mode. अगर इसको इनेबल करोगे तो जो फिंगरप्रिंट है उसको अलाउ कर सकते हो पॉकेट मोड में भी, तो ये ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। उसके बाद सिक्योरिटी की बात करें, fingerprint, face unlock, app locker सभी चीज़ें बिल्कुल परफेक्टली वर्क कर रही है विदाउट एनी इशू। उसके बाद बात करते हैं कुछ और ऑप्शंस की, तो यहाँ पे सेटिंग्स यानी सिस्टम में चलते हैं, तो यहाँ पर quick open camera, three finger screenshot, ये सभी चीज़ें अच्छे से वर्क कर रही है। लॉन्ग स्क्रीनशॉट यहाँ पे ले सकते हो, जो कि बहुत अच्छी बात है।
उसके बाद यहाँ पर जो है पावर मेनू की बात करें तो यहाँ पे एडवांस रीस्टार्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जिससे आप बूट लोडर रिकवरी में बूट कर सकते हो फ़ोन को। यहाँ पर सेफ्टी नेट की बात करें तो जो सेफ्टी नेट है वो डिफ़ॉल्ट पास देखने को मिलेगा। रूट वगैरह करते हो तो मैजिस को हाइड कर दो, फिर तो कोई दिक्कत नहीं, फिर भी आपका सेफ्टी नेट पास देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे गूगल फीड अच्छे से वर्किंग कंडीशन में देखने को मिलती है। यहाँ पर हे गूगल ओके गूगल जो है वो भी अच्छे से वर्क करा है विदाउट एनी इशू। और यहाँ पर बात करें जी कैम की तो वो भी मैं आपको चेक करवा देता हूँ। तो यहाँ पे जी कैम के भी सभी मोड्स अच्छे से वर्क कर रही है, ठीक है। नाइट मोड हो, पोर्ट्रेट हो, कैमरा हो, सभी चीज़ें अच्छे से वर्क कर रही है, वीडियो रिकॉर्डिंग हो। एन एक्स कैमरा की बात करें तो उसमें भी सभी के सभी मोड्स अच्छे से वर्क करें, पोर्ट्रेट मोड, नॉर्मल मोड, ठीक है, और वीडियो जो है फोर के सिक्सटी एफ पी एस वगैरह सब कुछ अच्छे से वर्क कर रहा है। सी लिनक्स इन्फोर्सिंग देखने को मिलता है, जो कि बहुत अच्छी बात है। उसके बाद बात करें यहाँ पर अगर हम ऐप ओपनिंग की तो वो भी काफ़ी ज़्यादा स्मूथ आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। जैसे कि आप देख पा रहे हो ऐप ओपनिंग वगैरह आप ठीक ठाक है, वैसे कोई दिक्कत नहीं हुई मेरे को इसमें, ठीक है। और यहाँ पर कोई स्क्रॉलिंग भी अच्छी है, मतलब यहाँ पर कोई ग्लिच लैग वगैरह फेस करने को नहीं मिला, स्क्रीनशॉट वगैरह ले सकते हो। और यहाँ पर जो सबसे बढ़िया ऑप्शन जो मेरा फेवरेट है वो है लॉक ऐप। तो यहाँ पे जैसे देख रहे हो मैं सभी क्लियर कर लिया हूँ। इस ऐप को मैंने लॉक किया था तो ये क्लियर नहीं हुआ है, तो एक्सीडेंटली कभी-कभी क्लियर हो जाते हैं, जिसकी वजह से हमारा कुछ मतलब किया वगैरह होगा तो उस पर पानी फिर जाएगा, इसलिए ये वाला ऑप्शन जो है वो काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। और बाकी सब देख ही पा रहे हो, यहाँ पे कस्टमाइजेशन आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। नोटिफिकेशन पैनल में वगैरह आप कस्टमाइज़ कर सकते हो सभी चीज़ें। उसके बाद बात करें गेमिंग परफॉर्मेंस की, तो गेमिंग परफॉर्मेंस ठीक है स्टॉक कर्नल पर, लेकिन एकदम बढ़िया नहीं बोलूँगा। यहाँ पर स्मूथनेस थोड़ी कम देखने को मिल रही थी इस कर्नल पर। तो यहाँ पर जो है मैंने एन जी के का जो लेटेस्ट कर्नल है 2.4.1 उसको यूज़ किया तो काफ़ी अच्छी स्मूथनेस देखने को मिली। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो, मतलब कोई लैग वगैरह मेरे को फेस करने को नहीं मिला, काफ़ी अच्छा लगा मुझे गेमिंग परफॉर्मेंस एन जी के कर्नल पे। बाकी आप देख सकते हो। आज के लिए इतना ही, अब अगले वीडियो में मिलते हैं, बाय।